उद्भुत मैथ्स यूट्यूब चैनल पर मैं Khusboo आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज के इस current affairs में हम पूरे एक सप्ताह के current affairs की चर्चा करेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए हम बिना देरी करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज की जो पहली न्यूज है वो ये है कि किस केंद्रीय मंत्रालय ने राष्ट्रीय चिकित्सा उपकरण नीति 2022 का मसौदा जारी किया है? तो रसायन और उर्वरक मंत्रालय ने। किस लिए किया है, इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य चिकित्सा उपकरणों के लिए मूल्य और प्रौद्योगिकी के मामले में भारत को पाँच वैश्विक विनिर्माण केंद्रों में से एक बनाना। दूसरी देखिए न्यूज है, Alpine unique land parcel identification number किस क्षेत्र से संबंधित एक विशिष्ट पहचान संख्या है? तो ये है भूमि संसाधन से संबंधित है। ये हाल ही में असम के लिए unique land parcel identification number जो है लॉन्च किया गया है भूमि संसाधन विभाग के डिजिटल इंडिया लैंड रिकॉर्ड्स आधुनिकीकरण कार्यक्रम के तहत इसकी अवधारणा की गई है। इस पहल के तहत 14 अंकों का एक अल्फा न्यूमेरिक भू स्थानिक विशिष्ट पहचान संख्या जारी की जाती है। इसे राज्य के प्रत्येक भूमि पार्सल के लिए भू आधार के रूप में देखा जाता है और राज्य का जो उद्देश्य है मिशन वसुंधरा के तहत भूमि रिकॉर्ड डेटाबेस के आसपास सभी प्रक्रियाओं को एकीकृत करना है। नेक्स्ट देखिए, किस भारतीय शहर ने जलवायु कार्य योजना जारी की है और जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों से निपटने के लिए 30 वर्षीय रोड मैप निर्धारित किया है? तो वो है मुंबई। हाल ही में हाल ही में जारी मुंबई जलवायु कार्यक्रम कार्य योजना एमसी एपी ने जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों से निपटने के लिए शहर के लिए 30 साल का रोड मैप तैयार किया है और मुंबई नगर निगम ने विश्व संसाधन संस्थान डब्ल्यू आर आई और भारत से 40 शहरों के नेटवर्क के तकनीकी सहयोग से यह योजना तैयार की है। इस कार्य योजना में ग्रीन हाउस के गैस के शून्य उत्सर्जन या 2025-50 के लिए शुद्ध शून्य लक्ष्य के उद्देश्य से लघु, मध्यम और दीर्घकालिक जलवायु लक्ष्य निर्धारित किए हैं। देखिए, सिप्री के trend in international arms transfer 2021 report के अनुसार विश्व स्तर पर हथियारों का सबसे बड़ा आयातक कौन सा देश बन गया है? तो वो है भारत।
Stockholm International Peace Research Institute ने एक रिपोर्ट 2021 2000 2021 की रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत विश्व स्तर पर हथियारों का सबसे बड़ा आयातक बना हुआ है और भारत का अधिकांश रक्षा आयात रूस से होता है। भारत रक्षा उपकरणों में स्वदेशी विकास पर ज़ोर दे रहा है और घरेलू विनिर्माण उद्योगों के लिए 2022-23 के लिए पूंजीगत बजट का अड़सठ प्रतिशत आवंटित किया गया है। दिशांक किस भारतीय राज्य का भूमि डिजिटलीकरण एप्लीकेशन है? तो यह है कर्नाटक का। इसके तहत इस मोबाइल एप्लीकेशन को कर्नाटक राज्य रिमोट सेंसिंग एप्लीकेशन सेंटर के कर्नाटक भौगोलिक सूचना प्रणाली कार्यक्रम के तहत विकसित किया गया है। इससे पारदर्शिता आने और भूमि संबंधी विवादों में कमी आने की उम्मीद रहेगी। हाल ही में किस देश ने सनशाइन प्रोटेक्शन एक्ट पारित कर डे लाइट सेविंग टाइम को स्थायी बना दिया है? तो वो है अमेरिका। एक कानून में हस्ताक्षर किए जाने के बाद प्रत्येक नवंबर में घड़ियों को मानक समय से एक घंटे पीछे करने की प्रथा बंद हो जाएगी और डीएसटी जो मार्च में शुरू होता है पूरे वर्ष प्रभावी रहेगा। देखिए अगली न्यूज़ है, भारत जापान वार्षिक शिखर सम्मेलन 2022 कहाँ आयोजित किया गया? तो नई दिल्ली में आयोजित किया गया है ये। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके जापानी समकक्ष फूमियो किशिदा ने भारत जापान वार्षिक शिखर सम्मेलन 2022 के दौरान नई दिल्ली में इस बैठक में घोषणा की है कि अगले पाँच वर्षों में भारत में पाँच ट्रिलियन येन या तीन दशमलव दो लाख करोड़ रुपए का निवेश करेगी। जापान की जो ये प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा की यह पहली भारत यात्रा है। अगली न्यूज़ देखिए, भारत किस अंतर्राष्ट्रीय निकाय में जैविक और विषैले हथियार सम्मेलन biological and toxin weapon convention BTWC की वकालत की है तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद और भारत की स्थायी दूत टी एस त्रिमूर्ति द्वारा। भारत ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में जैविक और विषैले हथियार सम्मेलन की वकालत की है। भारत ने घोषणा की है कि वह बीटीडब्ल्यूसी कन्वेंशन को एक प्रमुख गैर भेदभावपूर्ण निरस्त्रीकरण कन्वेंशन के रूप में अत्यधिक महत्व देता है और जो सामूहिक विनाश के हथियारों की एक पूरी श्रेणी को प्रतिबंधित करता है। अगला देखिए, सक्षम जो हाल ही में खबरों में था, किस सशस्त्र बल का अपतटीय गश्ती पोत है? तो भारतीय तटरक्षक बल।
ये इसका आईसीजीएस सक्षम पांचवा और अंतिम अपतटीय गश्ती पोत है, जिसे गो, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा तटरक्षक बल के लिए डिजाइन और विकसित किया गया है। यह पोत पूरी तरह से स्वदेशी स्टीयरिंग गियर और गियर बॉक्स का उपयोग करता है, जिसे पहले आयात किया जा रहा था। अगली खबर देखिए, ये है कि एन बीरेन सिंह ने किस भारतीय राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो ये ली, इन्होंने ली है मड़, ये मणिपुर के हैं। इन्होंने दूसरी बार शपथ लिया और इन्हें शपथ किसने दिलाई है? राज्यपाल ला गणे, गणेशन ने। वर्ल्ड पोएट्री डे कब मनाया जाता है? तो हर साल वर्ल्ड पोएट्री डे 21 मार्च को मनाया जाता है और इस दिन की जो शुरुआत पहली बार यूनेस्को संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन ने वर्ष 1999 में पेरिस में अपने तीसवें आम सम्मेलन में की थी। विश्व कविता दिवस का उद्देश्य भाषाई विविधता का समर्थन करना है। एक्सरसाइज डस्टलिक भारत के सशस्त्र बलों और किस देश के बीच आयोजित एक संयुक्त रक्षा अभ्यास है? तो यह उज्बेकिस्तान के से संबंधित है। यह संयुक्त अभ्यास अर्ध शहरी इलाकों में आतंकवाद विरोधी अभियानों पर केंद्रित है। 110वां स्थापना दिवस बिहार दिवस 2020 की थीम क्या है? तो जल जीवन हरियाली। 22 मार्च को बिहार ने अपना 110वां स्थापना दिवस मनाया था। बिहार राज्य इसी दिन 1912 भी बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग किया गया था। हाल ही में किस शहर में बिप्लोई भारत गैलरी का उद्घाटन किया गया है? तो कोलकाता में किया गया है इसका उद्घाटन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शहीद दिवस के अवसर पर वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए कोलकाता के विक्टोरिया मेमोरियल हॉल में बिप्लोई भारत गैलरी का उद्घाटन किया है। यह गैलरी स्वतंत्रता संग्राम में क्रांतिकारियों के योगदान और ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के प्रति उनके प्रतिरोध को प्रदर्शित करती है। यह क्रांतिकारी आंदोलन के जन्म, क्रांतिकारी नेताओं द्वारा संघ के गठन, आंदोलन के प्रसार, भारतीय राष्ट्रीय सेना के गठन, नौसेना विद्रोह के योगदान को प्रदर्शित करती है। किस देश ने BRICS vaccine R and D centre launch किया है? तो भारत ने लॉन्च किया है।
केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने इस, इसका शुभारंभ किया है। ब्रिक्स वैक्सीन अनुसंधान और विकास केंद्र को 2018 में जोहान्सबर्ग घोषणा के हिस्से के रूप में स्थापित करने का प्रस्ताव था। नई दिल्ली में तेरहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की घोषणा में नेताओं ने वर्चुअल फॉर्मेट में BRICS vaccine R and D केंद्र लॉन्च करने की प्रतिबद्धता जताई थी। सुजलाम 2.0 अभियान का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो ग्रे वाटर मैनेजमेंट है। और इसकी, इस अभियान की थीम क्या है? Ground water, making the invisible visible. इस इस योजना का जो मुख्य उद्देश्य क्या है? तो गैर शौचालय प्लम्बिंग सिस्टम से निकलने वाला अपशिष्ट जल, जो वेस्ट वाटर होता है, ग्रे वाटर है, इस वर्ष के अभियान की इसको, इस अभियान के तहत सरकार ग्रे वाटर प्रबंधन के लिए समुदायों, पंचायतों, स्कूलों में को लामबंद करेगी। देखिए, किस संगठन ने सतह से, सतह से सतह पर मार करने वाली ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो डीआरडीओ ने किया है। 2022 में बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन का मेजबान कौन सा देश रहे होगा? तो ये होगा आपका श्री हम श्रीलंका। बंगाल की खाड़ी बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग पहल Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation शिखर सम्मेलन शिखर सम्मेलन की जो मेजबानी है श्रीलंका द्वारा की जाएगी। और बिम्स्टेक की जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी और इसमें सात सदस्य देश हैं, जिसमें बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड शामिल हैं। देखिए, एबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो अमेरिकी गणितज्ञ डेनिस पार्नेल सुलिवन को। आयुध निर्माण दिवस हर साल जिस तारीख को मनाया जाता है तो 18 मार्च को मनाया जाता है। इंडिया टीबी रिपोर्ट 2022 के अनुसार 2021 में भारत जो टीबी के मामले में कितने प्रतिशत वृद्धि हुई है तो 19 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। और हर वर्ष विश्व जो टीबी दिवस होता है, वर्ल्ड टीबी डे 24 मार्च को मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन डॉक्टर रॉबर्ट कोच ने 24 मार्च उन्नीस सौ बयासी को टीबी के बैक्टीरिया की खोज की थी। रिजर्व बैंक इनोवेशन हब के पहले अध्यक्ष कौन हैं? तो इसके पहले अध्यक्ष हैं सेनापति कृष्ण गोपाल गोपाल कृष्णन।
विश्व गौरैया दिवस हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? तो 20 मार्च को मनाया जाता है। और इस वर्ष की थीम क्या है विश्व गौरैया दिवस की? तो I love sparrow. और इसका वैज्ञानिक नाम होता है पा, Passer domesticus. International day of happiness 2022 ये हर साल किस 20 मार्च को मनाया जाता है। और इस बार की थीम क्या है? Keep calm, stay wise and be kind. World happiness report 2022 में भारत 136वें स्थान पर है। हाल ही में प्रतिष्ठित मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब किसने जीता है? तो पोलैंड की कैरोली, कैरोलिना बिलावास्का। जिस देश ने वर्ष 2021 में अपनी संचय स्थापित क्षमता में रिकॉर्ड 10 गीगावाट सौर ऊर्जा की वृद्धि की है तो वो है भारत। जिस मंत्रालय द्वारा डीप ओशन मिशन लॉन्च किया गया है तो पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा। भारत के पहले chief of defence staff general Bipin Rawat को हाल ही में मरणोपरांत जिस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है तो पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट देखिए, हर साल अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 मार्च को मनाया जाता है। और इस वर्ष की थीम क्या है? वन और सतत उत्पादन और उपभोग। भारत ने पहली बार एक वित्तीय वर्ष में जितने अरब डॉलर का माल निर्यात लक्ष्य हासिल किया है तो 400 अरब डॉलर का लक्ष्य हासिल किया है। पुष्कर सिंह धामी ने दूसरी बार जिस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है तो वो है उत्तराखंड से। याद रखिएगा नाम इनका, पुष्कर सिंह धामी। ऑस्ट्रेलिया के जिस खिलाड़ी ने टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज 8000 रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं, वो हैं स्टीव स्मिथ। नासा ने पृथ्वी के सौर मंडल के बाहर जितने नए ग्रहों की खोज की है, उनकी संख्या है पैंसठ। जिस टीम ने महिला विश्व कप 2022 सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई किया है, वो है ऑस्ट्रेलिया टीम। असम राइफल्स का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 मार्च को। चेन्नई सुपर किंग्स का नया कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? रविंद्र जडेजा को।
कल्पना चावला की जयंती कब मनाई जाती है? तो 17 मार्च को कल्पना चावला की जयंती मनाई जाती है। जिस भारतीय महिला तेज गेंदबाज 200 वनडे मैच खेलने वाली दूसरी महिला क्रिकेटर बन गई हैं, यह है झूलन गोस्वामी। विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो 23 मार्च को मनाया जाता है और इस वर्ष की जो थीम है, सही समय पर सही कार्रवाई या early warning and early action. विश्व जल दिवस, वर्ल्ड वाटर डे किस दिन मनाया जाता है? तो 22 22 मार्च को मनाया जाता है और इस वर्ष की थीम है भूजला अदृश्य को दृश्यमान बनाना है, ground water making the invisible visible, जिसे आई जी आर ए सी यानी international ground water resource assessment centre द्वारा प्रस्तावित किया जाता है। हाल ही में अमेरिका में रहने वाले भारतीय मूल के जिस चिकित्सक को व्हाइट हाउस का नया कोविड 19 प्रतिक्रिया समन्वयक नियुक्त किया गया है, वह है आशीष झा। हाल ही में जिस राज्य की विधानसभा पेपरलेस कार्य प्रणाली को अपनाने हेतु नेशनल ई विद्या एप्लीकेशन कार्यक्रम को लागू कर देश की पहली राज्य विधानसभा बन गई है, नागालैंड। राजस्थान के राज्य के भरतपुर ज़िले के केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान में अफ्रीका की बोमा तकनीक का प्रयोग किया गया है। अब बात करते हैं वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट। तो इस बार के देखिए वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे प्रदूषित देश वो जो है, जो बन गया है, वो है बांग्लादेश। और टॉप टेन देशों की बात करें तो इसमें सबसे पहले बांग्लादेश है, फिर चाड है, पाकिस्तान है, तजाकिस्तान है, भारत इसमें पाँचवें नंबर पर है, उसके बाद ओमान, फिर किर्गिस्तान, फिर बहरीन है, फिर इराक और नेपाल है। अब प्रदूषित राजधानियों की बात करें तो नई दिल्ली दुनिया की सबसे ज़्यादा प्रदूषित राजधानी है। उसके बाद बांग्लादेश का ढाका आता है, फिर चाड का एनजामेना, कजाकिस्तान का दुशांबे, ओमान का मस्कट, नेपाल का काठमांडू छठवें नंबर पर है, बहरीन का मनामा, इराक का बगदाद, किर्गिस्तान का बिश्केक, उज्बेकिस्तान का ताशकंद और पाकिस्तान का इस्लामाबाद ग्यारहवें नंबर पर है। तो दिल्ली इस समय दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी है। सबसे प्रदूषित शहरों की सूची की बात करें तो भिवा राजस्थान का भिवाड़ी सबसे ऊपर है और इसके बाद उत्तर प्रदेश का गाजियाबाद सबसे प्रदूषित शहर शहरों की लिस्ट में शामिल किया गया है। उत्तर प्रदेश के चौदह और भी अन्य शहर भी इस सूची में शामिल किए गए हैं। वह है लखनऊ, मेरठ, कानपुर, अमरोहा, आगरा, वाराणसी, बुलंदशहर, जौनपुर, ग्रेटर नोएडा और नोएडा, मुजफ्फरनगर और हापुड़ इसमें शामिल किए गए।
तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। आप सभी को कैसे लगी आप ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक एंड शेयर और कमेंट ज़रूर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।